नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है स्टार मिस्को न्यूज़ में। दोस्तों, बात करने वाला हूँ अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के संबंध में। उससे पहले जो मेरे चैनल पर नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आपको यूपी ट्रिपल एस सी के परिणाम की और किसी भी भर्ती की कोई भी न्यूज़ सबसे पहले आप तक पहुँच जाए। दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों यूपी ट्रिपल एस सी से बहुत बड़ी खुशखबरी सामने आ चुकी है। खुशखबरी, नए साल में होंगी पचास हजार से ज़्यादा भर्तियाँ। जाने यूपी सरकार के किस विभाग में होंगी कितनी वैकेंसी। दोस्तों पढ़ लेते हैं पूरी खबर क्या है। उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने वर्ष 2021 में पचास हजार से अधिक पदों पर भर्तियों की तैयारी में जुट गया है। आयोग के पास चालीस हजार के करीब खाली पदों पर भर्ती संबंधी प्रस्ताव पहुँच चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, अब तक तो ये होता था कि हमारे पास प्रस्ताव आने वाले हैं, लेकिन अब क्या है, प्रस्ताव आ चुके हैं। कुछ और विभागों से दस हजार से अधिक संशोधित प्रस्ताव मंगवाए गए हैं। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग नए साल में सबसे पहले प्रारंभिक अर्हता परीक्षा मतलब पीईटी कराएगा और इसके बाद भर्तियों के संबंध में विज्ञापन निकालकर आवेदन लेगा। प्रारंभिक परीक्षा अप्रैल 2021 में कराने की तैयारी की जा रही है, जबकि मुख्य परीक्षा मई तक कराकर भर्ती हुए अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र बांटे जाएँगे। योग्यता के आधार पर होंगे आवेदन। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग इस जल्द भर्ती प्रक्रिया पूरी करने के लिए योग्यता के आधार पर आवेदन लेगा। उदाहरण के लिए इंटरमीडिएट, स्नातक, प्रोफेशनल कोर्स या फिर तकनीकी योग्यता वाले पदों के लिए ग्रुपवार आवेदन पर विचार विमर्श किया जा रहा है। इसके लिए आयोग में आए हुए भर्ती प्रस्तावों को पद और योग्यता के आधार पर अलग-अलग करने का काम शुरू करा दिया गया है। आयोग के एक अधिकारी के मुताबिक इसके बाद भर्ती प्रक्रिया आसान हो जाएगी। इससे आवेदन करने वालों को भी सुविधा होगी। इससे वे अपने ग्रुप के आधार पर आवेदन कर सकेंगे और आयोग को भी भर्ती परीक्षा कराने में आसानी होगी। पाठ्यक्रम होगा ऑनलाइन। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग प्रारंभिक अर्हता परीक्षा के लिए पाठ्यक्रम ऑनलाइन जारी करेगा। इसके लिए आयोग के तीन सदस्यों की कमेटी बना दी गई है। कमेटी पाठ्यक्रम का प्रारूप तैयार कर आयोग के अध्यक्ष को देगी। इसके बाद आयोग के सदस्य, सदस्यों की बैठक में सहमति के बाद इसे ऑनलाइन किया जाएगा, जिससे इसमें शामिल होने वाले अभ्यर्थियों की को सुविधा मिलेगी। UP triple S C group में यूपी में ग्रुप सी के पदों पर भर्ती के लिए देनी होगी प्रारंभिक परीक्षा, एक साल तक मान्य होंगे अंक। दोस्तों इसमें अगली खबर है, धांधली रोकने के लिए वेबिनार, अधीनस्थ सेवा चयन आयोग भर्ती परीक्षाओं को फुल प्रूफ बनाने के लिए फरवरी में एक वेबिनार भी आयोजित कराने जा रहा है। दोस्तों, ये गलत वर्ड है, यहाँ सेमिनार होगा, वेबिनार नहीं होगा। इसमें एसआईटी, एसटीएफ के साथ ऑनलाइन और ऑफलाइन परीक्षा कराने वालों को के साथ विशेषज्ञों को आमंत्रित किया जाएगा। इसमें उनके अनुभवों और उनके द्वारा दिए गए सुझावों के आधार पर भर्ती परीक्षा का प्रारूप तय किया जाएगा, जिसमें जिससे धांधली रुके और तय समय पर भर्तियाँ हो सकें। दोस्तों, किस विभाग में कितने पद खाली हैं? लेखपाल के पद हैं सात हज़ार आठ सौ बयासी, बेसिक शिक्षा में खाली हैं एक हज़ार पचपन पद, माध्यमिक शिक्षा में हैं पाँच सौ पद और विभिन्न विभागों में लिपिक के पद हैं सात हज़ार, लेखा परीक्षक के पद हैं एक हज़ार तीन सौ तीन, ग्राम्य विकास में खाली पद हैं एक हज़ार छः सौ अट्ठावन, परिवार कल्याण विभाग में है नौ हज़ार दो सौ बाईस पद, बाल विकास पुष्टाहार में है तीन हज़ार चार सौ अड़तालीस पद, नगर निकाय में है तीन सौ तिरासी पद। दोस्तों, एक बात और, यूपी लेखपाल भर्ती 2020 यूपी ट्रिपल एस सी को भेजा गया सात हज़ार आठ सौ बयासी वैकेंसी का प्रस्ताव भेज दिया गया है। जल्द शुरू होगी आवेदन प्रक्रिया, जाने जरूरी बात। दोस्तों, प्रवीर कुमार अधीनस्थ सेवा चयन आयोग के अध्यक्ष जो हैं, चेयरमैन हैं, उन्होंने कहा है कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग को भर्ती संबंधी अधिकतर विभागों के प्रस्ताव मिल गए हैं। शैक्षिक योग्यता के आधार पर इसे ग्रुप में बांटा जा रहा है, जिससे भर्ती में आसानी हो और प्रारंभिक अर्हता परीक्षा कराने के बाद भर्ती प्रक्रिया शुरू होगी। दोस्तों, मैं तो ये कहूँगा कि यूपी ट्रिपल एस सी में अब कुछ हलचल देखने को मिल चुकी है और आपने देखा भी होगा कल परसों में दो ऑफिशियल नोटिस भी जारी हुए थे और यूपी ट्रिपल एस सी वाकई में पचास हजार भर्तियाँ पर भर्तियाँ करने वाला है 2021 में। जैसा कि आप जानते हैं 2022 में चुनाव है तो 2021 में बम्पर भर्तियाँ यूपी ट्रिपल एस सी के अंदर आएँगी, इस बात में कोई शक नहीं है। और हो सकता है ये जुमला भी ना हो, जैसे कि सरकार हर वक्त जुमला बोलती रहती थी, तो ये जुमला नहीं होगा। चुनावों को देखते हुए बाईस, दो हज़ार बाईस के चुनावों को देखते हुए पचास हजार पदों पर भर्ती करेगा यूपी ट्रिपल एस सी, इस बात में कोई शक नहीं है, हंड्रेड परसेंट ये बात है। और, और यूपी ट्रिपल एस सी के अंदर चालीस हजार भर्तियों के प्रस्ताव तो आ भी चुके हैं। ठीक है दोस्तों, तो यूपी ट्रिपल एस सी की तैयारी करने वालों के लिए बहुत बड़ी ये खुशखबरी है। और मैं आप ये मानता हूँ कि यूपी ट्रिपल एस सी अब तक सोया हुआ था, लेकिन 2021 में बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से जागने वाला है। यूपी ट्रिपल एस सी 2021 में एकदम तगड़ी तरह से जाग जाएगा और यूपी ट्रिपल एस सी 2021 में बहुत लोगों को नौकरी देने वाला है। तो जो भी यूपी ट्रिपल एस सी की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। आपके लिए भी तैयार रहिए और अपनी तैयारी को आगे बढ़ाते रहिए, बहुत ही तगड़ी खुशखबरी आपको 2021 में मिलेगी। तो ठीक है दोस्तों, यूपी ट्रिपल एस सी के संबंध में यही न्यूज़ थी। ऐसी और न्यूज़ पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद दोस्तों।